आखिरकार अजे देवगन की मैदान से अप्शगुन के काले बादल हट चुके हैं कई बार टलने के बाद फिल्म रिलीज होने जा रही है और इद दोहसार चौबिस की डेट अजे ने अपनी मूवी के लिए पक्की कर ली है अब खबर आ रही है कि फिल्म के ट्वेलर की मूद इखाई करवा दी गई है जहां से इसका फर्स रिव्यू सामने आ गया है बीते दिन ही ऑल्विस बॉल्वुड ने मैदान के ट्वेलर का वेरी फर्स रिव्यू अपने ओफिशल हैंडल से शियर किया है जिसमें मैदान के इस ट्वेलर की खूब तारीफ और फिल्म को सूपर उप बताया जा रहा है ऐसे में उमीद की जा रही है कि हो सकता है मैदान के ट्वेलर की CBFC दफतर में मूद इखाई करवा दी गई हो या फिर मेकर्स ने इस ट्वेलर के लिए एक स्पेशल और इंटिमेट स्क्रीनिंग रखी हो जहां से ये रिव्यू सामने आया है सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस रिव्यू में क्या लिखा हुआ है Always Bollywood के ट्वीट के मुताबिक exclusive Just watched the 2 minute 46 seconds lengthy trailer of Ajay Devkan Starer Meidan A stylish perfect blend of emotion and athleticism felt like this character is mean for one and only Ajay Devkan Superb Trailer Hashtag Meidan Trailer बता दे कि मैदान का trailer 2 minute 46 second का होने वाला है और इस रिव्यू के मुताबिक ये एक दम perfect blend है जो आपको emotion के साथ excited भी कर देने वाला है अब इस review से इतना कहा जा सकता है कि मैदान की storyline फैंस को हैरान कर देने वाली है और माना जा रहा है कि release के बाद ये film अच्छा word of mouth भी game कर सकती है वहीं आपको बता दे कि दो दिन पहले trade analyst Komal Nahata ने भी मैदान की trailer का review शेयर किया था जिसमें उन्होंने trailer को देख कर बोला की होने में अभी थोड़ा सा time बचा हुआ है ऐसे में trailer को film release के 15-20 दिन पहले ही release किया जाता है अब देखना होगा कि जब scratch trailer को ही इतना तगड़ा response विल रहा है तो final trailer के वक्त क्या हाल होगा Bollywood की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल Crazy for Bollywood को And yes, don't forget to press the bell icon ता कि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं